नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने एनएचएम कर्मियों को दिया भरोसा। राज्य में कार्यरत सोलह हजार एनएचएम कर्मियों को उनकी नौकरी नियमित होने का आश्वासन स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने दी है। आज एनएचएम कर्मियों ने नियमित करने की मांग को लेकर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता से मुलाकात की। मुलाकात के बाद मंत्री बन्ना गुप्ता ने आश्वासन देते हुए कहा है कि समिति गठन की प्रक्रिया चल रही है, जल्द ही नियमित करने को लेकर सकारात्मक पहल किया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री के साथ हुई बातचीत के बाद कर्मियों ने उनका धन्यवाद भी दिया। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के आवासीय कार्यालय पर सैकड़ों की संख्या में एनएचएम के विभिन्न जिलों से आए कर्मियों ने अपने नियमितीकरण की मांग को लेकर मुलाकात की। इससे पहले भी करीब एक माह पहले इन कर्मियों ने मुलाकात कर अपनी मांगों को रखा था। बताते चले कि आज जब मंत्री बन्ना गुप्ता को पता चला कि एनएचएम कर्मियों ने मुलाकात करने की इच्छा जाहिर की है तो वे आवास से बाहर आए और कर्मियों से बात की। जेबीवीएनएल ने बिजली संकट से निजात पाने के लिए Jharkhand सरकार से मांगी मदद। Jharkhand में व्याप्त बिजली संकट से निजात पाने के लिए अब जेबीवीएनएल ने राज्य सरकार को त्राहिमाम संदेश भेज सहायता मांगी है। राज्य सरकार से 500 करोड़ के रिवॉल्विंग फंड की मांग की है। जेबीवीएनएल के एमडी ने मुख्य सचिव से इस संबंध में बात भी की है। केंद्र सरकार के नए नियम के अनुसार बकाया होने पर राज्य की बिजली में कटौती कर दी जाती है। पंद्रह अक्टूबर से ही लगातार Jharkhand को अतिरिक्त बिजली खरीदने पर रोक है। यहां तक कि आधुनिक पावर से मिल रहे 180 मेगावाट बिजली भी रोक दी गई है, जबकि डीवीसी कमांड एरिया में 10 प्रतिशत कटौती का आदेश दिया गया है। नए नियम के अनुसार केंद्र सरकार ने प्राप्ति पोर्टल बनाया है, इसमें बकायों को नियमित रूप से अपडेट किया जाता है। गिरिडीह में 100 से अधिक पशु लदा तीन ट्रक धराया। गिरिडीह के गांडे थाना की पुलिस ने आज मवेशी तस्करों पर बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने आज अहले सुबह मवेशी लदे तीन ट्रक को जब्त किया है। इन तीन ट्रकों में सौ से अधिक मवेशियों को ले जाया जा रहा था। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए तीनों मवेशी लदे ट्रकों को जब्त कर थाने में ले आई। कार्रवाई के दौरान चालक समेत कई लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। वहीं थाने में पूछताछ के बाद सभी मवेशियों को पचम्बा गौशाला ले जाया गया है। पुलिस की ओर से मवेशी तस्करों के खिलाफ की गई कार्रवाई के बाद हड़कंप मचा हुआ है। कार्रवाई के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार बुधवार के अहले सुबह मवेशी लदा ट्रक संख्या बी आर सत्ताईस पी इक्यासी तिहत्तर, बी आर जीरो एक जे के पचपन सत्रह में लोड होकर आ रही थी।
छात्रों को कब मिलेगी छात्रवृत्ति, कल्याण विभाग ने बताया। समेकित जनजातीय विकास अधिकरण Ranchi के सख्त रवैया से शिक्षा विभाग हरकत में है। प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना में तेजी लाने का निर्देश दिया गया है। कल्याण विभाग के प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप से संबंधित डाटा एंट्री कार्यों को ले जिले के सरकारी स्कूलों में शिथिलता बरती जा रही है। स्कूल विद्यार्थियों को पंजीकृत करने और उनकी प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए उनकी जानकारी अपलोड करने में बेहद सुस्त है। इस संबंध में जिला कल्याण विभाग ने जिला शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को पंजीकरण की प्रक्रिया में तेजी लाने का निर्देश दिया। कल्याण विभाग के अनुसार Ranchi जिले में अभी तक केवल पचपन सौ निन्यानवे विद्यार्थियों का पंजीयन हुआ है। इसमें पैंतीस सौ पैंतालीस छात्र Ranchi सदर के हैं। वहीं मंदार राहे कांके और खलारी प्रखंड सहित चार प्रखंड ऐसे भी हैं जिनमें एक भी स्कूली छात्र का पंजीकरण नहीं हुआ है। एक करोड़ का इनामी नक्सली का मिला ठिकाना। बूढ़ा पहाड़ पर दबदबा कायम करने के बाद अब सुरक्षा बलों का निशाना सरायकेला खूंटी व पश्चिमी सिंहभूम का सीमा क्षेत्र यानी ट्राई जंक्शन क्षेत्र पर है, जहां के बारे में पुलिस को गुप्त सूचना है कि सभी हार्डकोर नक्सली उसी क्षेत्र में हैं। सरांडा व पोडाहाट के जंगल में पुलिस की दबिश के बाद माओवादियों का शीर्ष नेता एक करोड़ के इनामी नक्सली मिसिर बेसरा उर्फ सागर सहित सभी बड़े व हार्डकोर नक्सली इसी ट्राई जंक्शन क्षेत्र में शिफ्ट हो चुके हैं। यहाँ Jharkhand पुलिस की संबंधित जिलों की पुलिस व Jharkhand जगुआर के अलावा सीआरपीएफ व कोबरा बटालियन के जवानों की घेराबंदी तेज है। चुनाव की अधिसूचना पर फैसला आज। Jharkhand के 48 नगर निकायों में 19 दिसंबर को चुनाव कराने के प्रस्ताव को राज्यपाल की सहमति मिल चुकी है। अब नगर विकास विभाग इसकी अधिसूचना जारी करेगा, लेकिन इसमें देरी हो सकती है। माना जा रहा है कि कुछ राजनीतिक दलों और आदिवासी संगठनों के विरोध के फलस्वरूप Jharkhand सरकार मध्य मार्ग को अपनाते हुए कोई निर्णय लेगी। हालाँकि राज्यपाल रमेश बैस ने राज्य सरकार के इस प्रस्ताव पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। सरकार की ओर से एक ही तारीख पर चुनाव कराने का प्रस्ताव दिया गया था। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने बताया है कि इस मामले में राजभवन से प्राप्त फाइल के आधार पर नगर विकास विभाग को कार्रवाई करने के लिए अधिकृत कर दिया गया है। नगर विकास विभाग बुधवार को इसे लेकर अधिसूचना जारी करेगा। इसके बाद राज्य निर्वाचन आयोग इसकी घोषणा करेगा। हजारीबाग से छात्रों का मोबाइल चोरी करने वाला गिरोह गिरफ्तार। हजारीबाग जिले के कोरा थाना की पुलिस ने मोबाइल चोर गिरोह का खुलासा किया है। इनके पास से 16 चोरी के मोबाइल भी बरामद किए गए हैं। गिरफ्तार आरोपियों में जबरा निवासी अनिकेत कुमार पिता संतोष प्रसाद, बाबू गांव निवासी मोहम्मद आफ्ताब उर्फ सोनू पिता मोहम्मद और बरकट्टा निवासी प्रमोद कुमार पिता अरुण प्रसाद शामिल हैं। यह सभी आरोपित लॉज में रहकर मोबाइल चोरी की घटना को अंजाम देते थे। आसपास लॉज में रहने वाले छात्रों का मोबाइल मौका पाकर उड़ा लेते थे। उनके द्वारा बाबूगांव, मटवारी और कृष्णपुरी स्थित लॉज से कई मोबाइल गायब किए गए थे।
Jharkhand विधानसभा में नेशनल सेमिनार का आयोजन। Jharkhand स्थापना दिवस समारोह के अवसर पर नेशनल सेमिनार का आयोजन किया गया है, जिसमें देश भर से आए विद्वान, शिक्षाविद और लॉ यूनिवर्सिटी के कुलपतियों का व्याख्यान हो रहा है। बता दें, केंद्र राज्य संबंधों पर पहली बार Jharkhand विधानसभा में नेशनल सेमिनार चल रहा है। National University of Studies and Research in Law Ranchi और पीआरएस लेजिस्लेटिव रिसर्च नई दिल्ली के सहयोग से Jharkhand विधानसभा द्वारा आयोजित इस राष्ट्रीय सम्मेलन में केंद्र और राज्यों के बीच के संबंधों के 10 महत्वपूर्ण पहलुओं पर चर्चा की जा रही है। नेशनल सेमिनार का उद्घाटन स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने दीप प्रज्वलित कर किया है। नगर निकाय चुनाव पर लगा ग्रहण। राज्य में नगर निकायों को विभिन्न पदों पर अनुसूचित जनजाति के सीट आरक्षण को लेकर एक बार फिर विवाद शुरू हो गया है। इसी विवाद के समाधान के लिए जनजातीय परामर्शदात्री काउंसिलिंग की बैठक होगी। एक बार फिर नगर निकाय चुनाव पर ग्रहण लगा हुआ दिख रहा है। चुनाव तैयारियों के बीच अनुसूचित क्षेत्र में नगर निकायों के विभिन्न पदों पर अनुसूचित जनजाति को आरक्षित करने को लेकर विवाद गहराता जा रहा है। आदिवासी संगठनों के दबाव के बीच बुधवार को जनजातीय परामर्शदात्री काउंसिल की बैठक होगी। इस जानकारी के अनुसार टीएसी की बैठक दोपहर तीन बजे के करीब होगी। टीएसी की बैठक में कुल ग्यारह एजेंडों पर चर्चा होगी। खनन घोटाले पर बोले बाबूलाल, सीएम मेरी बात नहीं माने। चाईबासा में एक जनसभा को संबोधित करते हुए बीजेपी विधायक दल के नेता और प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि यदि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मेरी बात सुनी होती तो आज ईडी की कार्रवाई का सामना नहीं करना पड़ता। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मैंने सीएम को डेढ़ साल पहले ही संताल में पत्थर लूट को लेकर आगाह किया था, लेकिन उन्होंने इसे नज़रअंदाज किया। दरअसल इस वक्त मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन साहिबगंज में हुए एक हज़ार करोड़ रुपए के खनन घोटाला मामले में ईडी की कार्रवाई का सामना कर रहे हैं। हजारीबाग में 22 हाथियों का आतंक जारी। हजारीबाग के ग्रामीण क्षेत्र में हाथियों का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा है। मंगलवार रात को 22 हाथियों के झुंड ने टाटीझरिया प्रखंड क्षेत्र के गोधिया गाँव में प्रवेश किया। देखते ही देखते हाथियों ने फसलों को तहस नहस करना शुरू कर दिया, जिससे ग्रामीणों को भारी नुकसान हुआ है। इसके बाद सारी रात स्थानीय लोगों ने बीच दहशत का माहौल बना रहा। वहीं हाथियों के गाँव में आने की सूचना देर रात ग्रामीणों ने वन विभाग की टीम को दी। सूचना मिलते ही वन क्षेत्र पदाधिकारी बगोदर वन क्षेत्र द्वारा हाथी भगाने की रेस्क्यू टीम बुलाकर प्रभारी वनपाल संजीत रविदास असलम अंसारी के नेतृत्व में गोधिया गाँव भेजा गया, जहाँ हाथियों के झुंड धान के खेतों को बर्बाद करने में लगे हुए थे।
बिना नाम लिए रघुवर दास ने साधा निशाना। Jharkhand का राजनीतिक तापमान बढ़ता जा रहा है। एक ओर राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रघुवर सरकार के पांच मंत्रियों के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति के मामले में एसीबी जांच का आदेश दे दिया है। वहीं बुधवार को भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने बिना किसी का नाम लिए राज्य की हेमंत सरकार पर निशाना साधा। इस दौरान रघुवर दास ने कहा है कि Jharkhand की हेमंत सरकार भ्रष्टाचार में डूबी हुई है। इस सरकार को उखाड़ फेंकेंगे। जब तक यह सरकार राज्य की सत्ता से बेदखल नहीं होगी, Jharkhand के भाजपा कार्यकर्ता चुप नहीं बैठेंगे। खनिज राजस्व लूटने वाले लोग शीघ्र होटवार जेल में होंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.